हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि आज लाइव आने का एक वक्त तय हुआ था 3:30 बजे, तो घड़ी में भी 3:30 बज गए हैं। और बेसिकली बहुत, यानी कि पिछले 2 या 3 महीने से हम ऐसे दौर से गुजरे हैं कि बड़े डिस्कशन हुए, बड़ी चीज़ें हुई। इन सारी चीज़ों को लेके जो आज मन की शंका है लोगों की, या जो लोग एक नए विजन की तरफ देख रहे हैं या जो भी अपडेट चाहते हैं, तो उस सारी चीज़ों पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं। एक मैसेज देने वाला हूं मैं, डॉक्टर विक्रांत, आप सबको नमस्कार करना चाहता हूं और एक मैसेज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा आज के इसमें। तो सबसे पहले जितने भी पार्टिसिपेंट अभी Facebook लाइव देख रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप अपने टीम्स के साथ भी शेयर कर लीजिए कि आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं, हो सकता है कि ये आपके विजन को, आपकी प्लानिंग को और आने वाला 2024 उसकी प्लानिंग को और तेज़ धार दे सकता है। और आप अपना डिसीजन लेने में मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं क्लियर माइंड से आप डिसीजन ले सकते हैं 2024 में। सबसे पहले फिर से मैं welcome करना चाहता हूं जितने भी पार्टिसिपेंट देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, और नमस्कार भी करना चाह रहा हूं। काफ़ी लंबा टाइम हो गया है Facebook के लाइव आने में और काफ़ी लंबे टाइम से कुछ प्लानिंग चल रही है, कुछ डिस्कशन चले हैं। सबसे पहले तो मैं स्टार्ट करना चाहूँगा आज के इस प्रोग्राम को, आज के इस लाइव सेशन को एक मैसेज के साथ कि देखिए, डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में हमने 2016 में कदम रखे एक वेंचर के साथ। इसमें इस डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में मेरा जो हाथ पकड़ने का काम किया था, यानी कि इस इंडस्ट्री में लाने का काम किया था, वो थे मिस्टर DK Shaharan. उनके विजन और मिशन के साथ हम जुड़े और बहुत अच्छा 7 साल का अनुभव रहा है और बहुत अच्छी तरीके से इस इंडस्ट्री को मैंने जिया है और पूरी टीम के साथ जिया है। आज मैं पिछले 7 साल को यदि रिकैप करता हूँ, पीछे मुड़ के देखता हूँ, तो मुझे एक बहुत अच्छा अनुभव मिलता है, अच्छा एक खुशी मिलती है कि पूरी इंडस्ट्री में जब हम नज़र दौड़ा के देखते हैं पिछले 7 साल में, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें पर्सनली और बिजनेस दोनों में मैंने बहुत ज़्यादा ग्रो किया और उस वेंचर को हम इंडिया के हर कोने तक ले जाने में सक्षम रहे। ये उन लोगों की बदौलत से रहे जिन्होंने हमारे अंदर ट्रस्ट किया, जो लोग ट्रस्ट करते थे और उनकी हेल्प से, यानी कि जिन लोगों का साथ मिला, बहुत सारे लोगों का हमें साथ मिला पिछले वेंचर में, तो उनकी वजह से इस पिछले वेंचर को हम आगे लेके गए। 7 साल बहुत अच्छे से काम किया।
अभी 2024 में हमने जो प्लानिंग की है वो तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, पर मुझे आज ये अनुभव है पिछले 7 साल से कि इस इंडस्ट्री की डिमांड क्या है, इसकी आइडियोलॉजी क्या है, इसकी सोच क्या है, ये कैसे चलती है, किस तरीके से चलती है, इन सारी चीज़ों का जो अनुभव है वो आज भी बड़ा सुखदाई सा महसूस होता है। क्योंकि आप देखेंगे कश्मीर से कन्याकुमारी, गुजरात से लेके यदि मिजोरम तक की बात करें, यानी कि नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट तक की बात करें, तो उस कंपनी का, उस वेंचर का डंका हम सभी ने मिलकर बहुत एक नेक्स्ट लेवल तक उसको हम वेंचर को लेके गए। तो इस प्रोफेशन से करते करते, मैं कह रहा हूं डायरेक्ट सेलिंग से करते करते मुझे इस वेंचर से बहुत एक तरीके से लगाव होता गया, लगाव होता गया। क्योंकि बीइंग ए साइंटिफिक बैकग्राउंड होने के नाते जब मैं इस इंडस्ट्री में आया था, आईसीआर का स्टूडेंट था मैं, आईसीआर से पास आउट होने के बाद जब इस इंडस्ट्री में आया तो मैंने देखा कि इस इंडस्ट्री में अभी हमारी इंडियन जो कंपनियां हैं या इंटरनेशनल जो कंपनियां हैं, तो यहाँ पे एक बड़ा अंतर है, वो है प्रोडक्ट की क्वालिटी का अंतर और वो इनोवेशन का अंतर। उस अंतर को, उस डिफरेंस को भरने में जितना भी हमने, हमारी कोशिश रही, हमने भरने की कोशिश की, यानी कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जो प्रोडक्ट के पैरामीटर थे और इंडियन डायरेक्ट सेलिंग में जो पैरामीटर थे, इसका एक बड़ा गैप उस टाइम पे नजर आता था। उस गैप को भरने की पूरी कोशिश की गई। उस गैप को भरने के पीछे हम यदि स्टेप देखेंगे तो हम एक स्पेशलाइज कस्टमाइज प्रोडक्ट की सीरीज हम उस टाइम पे लेके आए। हर्बो फूड सूटिकल हमने वहाँ पे डेवलप किया, हर्बो न्यूट्रिसिव डेवलप किया और बड़े अच्छे से लोगों ने उसको प्रमोट किया और जिसने as a user, as a customer उनको यूज किया वो भी बड़े सेटिस्फाई हुए। तो प्रोडक्ट को भी एक नेक्स्ट लेवल पे लेके गए। इसके अलावा जो प्लान एंड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम था वो भी एक नया तरीके का प्लान एंड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम था जो इंडस्ट्री में पहले नहीं होता था। जिस टाइम पे वो लेके आए उस टाइम पे वो बड़ा डिबेट का एक चर्चा का विषय रहा कि 2 लेग में कैसे हम स्टेबलाइज जनरेशन प्लान दे सकते हैं। तो उस पे भी, उन सवालों पे भी उस प्लान की सक्सेस ने लोगों ने मोहर लगा दी कि ऐसा भी किया जा सकता है, यानी कि प्रोडक्ट एंड प्लान में एक रिवोल्यूशन क्रिएट किया गया। एक पिछले वाले सिस्टम में जो हमने काम किया तो उसमें एक वर्ड था एथिकल सिस्टम। एथिकल का जो नाम था तो उस एथिकल को भी एक तरीके से पूरी तरीके से लागू करके आगे ले जाने का काम वहां पे किया गया। तो ये सारी चीजें वहां की अचीवमेंट्स और लोगों का प्यार बहुत ज्यादा वहां पे मिला। और अब जो 2024 में हम बात करने वाले हैं तो ये मैं क्लियर मैसेज देना चाहता हूं, इस बिजनेस से मैं कोई इमोशनल बात नहीं कर रहा हूं, इस बिजनेस को मैं प्रोफेशन मानता हूं। किसी के लिए ये नाक की लड़ाई होगी, किसी के लिए साख की लड़ाई होगी, किसी के लिए प्रतिस्पर्धा होगी, कंपटीशन होगा। मेरे लिए ना तो ये नाक की लड़ाई है, ना मेरे लिए ये कोई प्रतिस्पर्धा है, ना मेरे लिए कोई साख की लड़ाई है। मेरे लिए प्रोफेशन है। Direct selling is profession for me और इस प्रोफेशन को मैं छोड़ना नहीं चाहता हूं because I love this industry. So इस इंडस्ट्री में जो पहले जो काम किया है उस काम को और अपग्रेड करते हुए, उस काम को और अपग्रेड, दोबारा से मैं कह रहा हूं, पहले जो काम किया है, चाहे वो प्रोडक्ट था, प्लान था या एथिकल सिस्टम था, उसको नेक्स्ट लेवल पे डेवलप करने के लिए हम आज तैयार हैं। यानी कि it is purely profession for me. यहां पे मैं बिल्कुल ये डायरेक्टली बोलना चाहता हूं, मेरे लिए नाक की लड़ाई नहीं है। कुछ लोग इसको एक नाक की लड़ाई ये करने की अलग अलग विचारधारा थोपने की कोशिश की जा रही है। मेरे लिए हमेशा मैं साइंस का बैकग्राउंड रखने वाला हूँ। साइंस का मतलब सच्चाई होती है, एविडेंस होता है, साइंस का मतलब फैक्ट्स होता है। तो मेरे लिए इंडस्ट्री सच्चाई है, साइंटिफिक है, प्योर प्रोफेशन है। तो इस प्रोफेशन को मैं आगे बढ़ाना चाहता हूं। उसका नाम कुछ भी हो सकता है, उसका बेस कुछ भी हो सकता है, पर उसमें ये मैं पहले दिन से क्लियर करके और प्रॉमिस भी कर रहा हूं, वो सिस्टम होगा लोगों को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए, वो सिस्टम होगा प्रोडक्ट को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए, वो सिस्टम होगा बिजनेस प्लान को और अच्छा बनाने के लिए, जो आज की लोगों की रिक्वायरमेंट है उसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए। वो सिस्टम होगा सच्चाई वाला, जहां पे प्रैक्टिसेस जो हैं एथिकल होंगी। एथिकल का मतलब है कि जहां पे आपकी आईडी की सिक्योरिटी, जो कि बहुत कम देखने को मिलता है। मैं ये नहीं कहता कि ऐसा सब लोग करते हैं, बहुत अच्छी अच्छी कंपनियां भी हमारी पैरेलली चल रही हैं, उनका भी आदर सम्मान करते हैं, वो भी बहुत सारी प्रैक्टिस करती होंगी अच्छी वाली, बट हम अपना क्लियर मैंडेट यहाँ देना चाहते हैं कि हम एथिकल प्रैक्टिस के साथ एक नए सिस्टम को जन्म देने की बात करें, इस प्रोफेशन को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं। और उन सभी प्रोफेशनल का जो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में अपनी कामयाबी की राह देख रहे हैं, इसमें कैरियर डेवलप करने की बात कर रहे हैं, इसमें बिलीव करते हैं, इस इंडस्ट्री से प्यार करते हैं, उन सभी प्रोफेशनलिस्ट का मैं स्वागत करना चाहूंगा, मैं उनका welcome करना चाहूंगा और ये यकीन और ये बिलीव दिलाना चाहूंगा कि जो भी नेक्स्ट सिस्टम आएगा वो बहुत ही अपग्रेडेड होगा, जहां इंटरनेशनल जो प्रोडक्ट हैं, जो एविडेंस बेस्ड प्रोडक्ट होंगे, जिनकी क्वालिटी से लेके, जिनकी इंग्रेडिएंट की साइंस से लेके, जिनका बैकग्राउंड जो है वो सारी चीजों को लेके, और ये आप बिल्कुल दिमाग से निकाल लेना कि कोई ऐसी कोई कॉपी आने वाली है। यहाँ पे बिल्कुल इनोवेटिव जो प्रोडक्ट की सीरीज है, जो कि मैं कुछ दिनों से आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूं, हर्बो न्यूट्रीजेनिक्स। इस हर्बो न्यूट्रीजेनिक्स का मतलब है कि आपकी जो हर्ब्स हैं वो तो आपको हील करेंगी और न्यूट्रिशन जो है वो आपकी फील करेंगी। फीलिंग का मतलब जो आप में कमियां हैं उसको पूरा करेंगी, और जेनिक्स का मतलब है रिपेयरिंग, जीनोम लेवल पे, डीएनए लेवल पे रिपेयरिंग की बात कर रहे हैं हम। इन तीनों को हीलिंग, फीलिंग एंड रिपेयरिंग, इस कॉन्सेप्ट को, क्योंकि पिछले वाली कॉन्सेप्ट में जब हमने साइंटिफिक प्रोडक्ट डेवलप किए थे तो उसमें हीलिंग फीलिंग था, अब यह हीलिंग फीलिंग प्लस रिपेयरिंग पे काम करने की बात की जा रही है। और इसमें हम एक पूरा साइंटिफिक पैनल, जिसमें जेनेटिक्स वाले लोग भी हैं, जिसमें न्यूट्रीजीनोमिक्स वाले लोग भी हैं, जिसमें बायोटेक्नोलॉजिस्ट भी हैं और जिसमें फूड साइंस और फार्मास्यूटिकल के लोग भी हैं, तो एक पूरा कोलैबोरेटिव साइंटिफिक पैनल के साथ साइंटिफिक प्रोडक्ट हम आने वाले वेंचर में लेके आ रहे हैं। सो बिल्कुल आप अफवाह से, मैं कहता हूं बिल्कुल अफवाह में मत रहिए। हम जो भी करने वाले हैं वो इस प्रोफेशन को प्रोफेशनली तरीके से आगे ले जाने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्योंकि कोई भी जब स्प्लिट होता है या कोई ऐसी चीज, नई विचारधारा डेवलप होती है, तो कहीं ना कहीं लोगों को गुमराह करने की बात आती है। तो मैं हर प्रोफेशनलिस्ट का, जो भी पैन इंडिया डायरेक्ट सेलिंग से लव करता है और वो यदि अपने सपने और अपनी सक्सेस को आज तक उसको छू नहीं पाया है, उन सभी लोगों का मैं इस नए वेंचर में स्वागत करना चाहूंगा 2024 में। और जो भी हमारी प्लानिंग रहेगी, हम जनवरी में with name, with product, with plan, ये सारी चीजें जनवरी में आप लोगों के साथ ये साझा कर देंगे। तो कुछ दिनों की और बात है, तो अपना एक दूसरे से प्यार बनाए रखें। किसी के बारे में मैं ये पटल पे कहना चाहता हूं, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, ना मैं किसी की खिलाफत की बात करता हूं, ना मुझे किसी से द्वेष है। ओनली इस प्रोफेशन से प्यार है, इस प्रोफेशन को आगे बढ़ाना चाहता हूं और जितने भी इससे प्यार करते हैं उन सभी का साथ मैं रिक्वेस्ट करके मांगना चाहता हूं कि आइए मिलके इस इंडस्ट्री को एक नए आयाम पे लेके चले। आइए इस इंडस्ट्री में एक नई सोच, एक नई डेवलपमेंट को आगे लेके चले। आइए इस इंडस्ट्री को, मेरे लिए इंडस्ट्री सींचने के लायक है, खींचने के लायक नहीं है। मैं खींचने नहीं आया, मैं सींचने आया हूं। हम सींचने आए हैं और हमने सींचा है बहुत सारी चीजों को, तो अभी भी हम सींचने की बात कर रहे हैं। और मैं ये भी जितने भी हमारे से कंसर्न रखते हैं, जो लोग हमें देखते हैं, जो फॉलो करते हैं या जो इंडस्ट्री से जुड़े हैं, उनसे यही बात बोलना चाहूँगा, जो पिछले टाइम में हमने जो हमारा एक्सपीरियंस रहा, हो सकता है किसी पार्ट में ऊपर नीचे रह गया होगा, पर यहाँ पे मैं श्योरिटी दिलवाना चाहता हूँ, जो भी नया काम करेंगे हम, उसमें आपको वो कमियां, वो ट्रांसपेरेंसी से लेके, वो सर्विस से लेके आपको यहाँ पे पहले दिन से ही बेस्ट मिलने जा रही हैं। सो एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, एक अच्छे सिस्टम को एक इस प्रोफेशन के माध्यम से हम आगे आने वाले टाइम में बढ़ाना चाहते हैं। सो my dear friend, आप अपनी शुभकामनाएं इनबॉक्स में दे सकते हैं, WhatsApp पे दे सकते हैं, मैसेज लिख सकते हैं। आपकी शुभकामनाएं हमारे लिए मोटिवेशन का काम करेंगे, हमारे लिए इस प्रोफेशन को और सच्चाई से आगे ले जाने का काम करेंगे, क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी 7 साल हमने पहले निभाई, अभी और भी नेक्स्ट लेवल पे निभाने के लिए आपके लिए हम ये प्रॉमिस कर रहे हैं पूरे पटल से। और मैं कहता हूं कि ना तो फैक्ट्स को ना साइंस को कभी दबाया जा सकता है, वो हमेशा किसी भी चीज़ की प्रॉस्पेरिटी के लिए काम आता है। टेक्नोलॉजी, साइंटिफिक चीज़ें with the time develop day by day होती रहती है। तो हमारी जो सीरीज रहेगी प्रोडक्ट की, वो आज आने वाली जो समस्याएं हैं उनको देख के रहेगी। इसके साथ यदि हम बात करें तो यहाँ पे जो पार्ट रहेगा किस चीज़ का, वेलनेस के अलावा यहाँ पे आप देखेंगे पर्सनल केयर से लेके डेली यूजुअल्स प्रोडक्ट का भी एक अच्छा खासा आपको बास्केट देखने को मिलेगा। सो आप खुश रहें, पॉजिटिव रहें, और जिसको भी लगता है, जिसको हम ट्रस्ट है कि यस हम आगे लेके जा सकते हैं इस इंडस्ट्री को, जो लोग इस इंडस्ट्री से प्यार करते हैं और अपना करियर की तलाश कर रहे हैं, मैं उनको सबको इनवाइट कर रहा हूं कि आइए इस प्लेटफॉर्म को, इस बिजनेस को प्रोफेशनली आगे एक साथ हम कैसे बढ़ा सकते हैं। इन्हीं बातों के साथ मैं आज एडवांस में आप लोगों को हैप्पी न्यू ईयर बोलना चाहता हूं। नई शुरुआत, नई चीज, नए तरीके से, पूरे प्रोफेशन के साथ, पूरे लव के साथ, पूरे डेडिकेशन के साथ आप सबका welcome है और ढेर सारी शुभकामनाएं हैं 2024 की नए साल की। Thank you so much. आप लोगों का जो प्यार है ऐसे ही मिलता रहा तो जरूर एक बड़ा आयाम हम आने वाले टाइम में लिखने जा रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों के ये सवाल आते थे कि पिछले वाला लिख भी रहे हैं, पिछले वाले सिस्टम और ये सारी चीज़ें, मैं उससे भी प्यार करता हूँ, ऐसा नहीं है, क्योंकि वो खुद से डेवलप किया हुआ सिस्टम है। मेरे लिए हमेशा आदरणीय रहेगा वो सिस्टम, मेरे लिए हमेशा रिस्पेक्टेबल रहेगा वो सिस्टम। मेरे लिए जिस चीज़ को डेवलप किया है उस चीज़ को मैं कभी भी गलत ना तो आज बताता हूँ, ना पहले बताया है, ना मेरा ये कल्चर है या ना मेरा ये नेचर है। उसको भी मैं शुभकामनाएं देना चाहता हूँ, बट मेरी रास्ते अलग है। मेरा कोई वहां पे यदि मेरी तरफ से किसी की भी पेंडेंसी है तो आप मेरे से मिल सकते हैं। मेरी तरफ से कोई मॉरल भी पेंडेंसी बची है तो आप आराम से आके मिल सकते हैं। मैं पिछले वाले सिस्टम को ऑलरेडी जहाँ जो भी मेरा पार्ट था उसकी वहाँ की मेरी जो सेवाएं थी, ये मैं ऑफिशियली फिर से अनाउंस कर रहा हूँ, जो मेरी सेवाएं थी वो ऑफिशियली मैं वहाँ से बंद कर चुका हूँ। चाहे कुछ भी वो सेवाएं रही हूँ, चाहे वो एज ए ट्रेनिंग पार्ट की रही हूँ, कंटेंट डेवलपमेंट की रही हूँ, प्रोडक्ट डेवलपमेंट की रही हूँ, या मैनेजमेंट में जो भी मेरे को उस टाइम पे रोल थोपा था उसमें हर चीज़ में मैंने अपना 100% देने की कोशिश की। उसमें जो कमियां रही उसके लिए यदि आपको लगता है कि कुछ कमियां रही तो उसके लिए मैं आप लोगों से अपोलॉजी फील करता हूँ, क्षमा मांगता हूँ। पर जरूर नेक्स्ट वाली चीज़ जो भी आने वाली है, जिस चीज़ को भी हम डेवलप करने वाले हैं, उसमें जरूर ध्यान रखा जाएगा हर उस छोटी से छोटी चीज़ का जो लोगों के को कामयाब बनाने में हेल्प करने वाली है, राइट। सो उस सिस्टम के साथ फिर से मैं रिपीट करना चाहता हूँ, मैं ये सवाल भी नहीं लेना चाहता कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। जो बनाया अपने हाथों से वो हमेशा ही अच्छा होता है, अच्छा है। और अब जो आने वाले टाइम में जो जिसको जिन हाथों से वो चल रहा है वो अब उनके, वो कहते हैं ना, वतन आपके हवाले साथियों, तो वो वतन उनके हवाले हम एक नए तरीके का नया सिस्टम आप लोगों के साथ जनवरी में लेके आ रहे हैं। इसके लिए आप लोगों का प्यार, विश्वास और आशीर्वाद, ये सारी चीजें आप लोगों से एक्सपेक्टेड है। और किसी की भी भावनाएं यदि पहले वाली कंपनी में आघात हुई है या कोई हमारे से गलती हुई है तो as a professionally, as a भाई मान के या कुछ मान के जरूर मैं क्षमा मांगूंगा कि इस बार हम ऐसे कोई भी, क्योंकि यहाँ पे एक्साइटमेंट के साथ एक्सपीरियंस भी है, क्योंकि यहाँ पे सच्चाई के साथ साइंस भी है, क्योंकि यहाँ अफोर्डेबिलिटी के साथ क्वालिटी भी है, क्योंकि यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन के साथ एथिकल प्रैक्टिसेस भी हैं। तो ये सारे क्लियर विजन से, और मैं 100% कह रहा हूं कि जो जिन लोगों का साथ मिलेगा तो पूरी जी जान लगाएंगे कि वो एक नेक्स्ट लेवल पे अपनी जिंदगी की जो सक्सेस है उस पर पहुंचे। और मैं पूर्णतः विश्वास दिलाना चाहता हूं कि सब कुछ क्लियर ट्रांसपेरेंसी से चलेगा, कोई यहाँ पे मेरे माइंड में कोई डाउट नहीं है। We are coming with, और इस प्रोफेशन को हर्बो न्यूट्रीजेनिक्स के थ्रू और पर्सनल केयर की एक अच्छी खासी रेंज के थ्रू आगे लेके जाने वाले हैं। सो thank you, जय हिंद, जय भारत। स्टे पॉजिटिव और पॉजिटिविटी फैलाएं, किसी की नेगेटिविटी नहीं फैलानी है। Thank you so much. और जितने भी हमारे वेल विशर हैं या जो हमारे साथ नहीं भी आना चाहेंगे उनको भी मैं best of luck, good luck बोलना चाहूंगा। Thank you so much, love you all, जय हिंद।